प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय यात्रा पर शनिवार को गुवाहाटी पहुँचे, यानी कल शाम को पहुँचे हैं और राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया और सीएम हिमंत बिस्वा सरमा ने पीएम मोदी को बहुत जोरदार इनका स्वागत किया, उनकी अगवानी की और गुवाहाटी में पीएम मोदी खानापारा स्थित वेटनरी कॉलेज फील्ड में भाजपा कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत के लिए एक लाख मिट्टी के दीपक जलाए। पीएम भाजपा की राज्य कोर कमेटी से मुलाकात भी करेंगे और रविवार, यानी अब आज के दिन का प्रोग्राम, रविवार को 11,600 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं की शुरुआत करेंगे। पीएम मोदी आज असम में जिन प्रमुख परियोजनाओं का आधारशिला रखेंगे उनमें कामाख्या मंदिर गलियारा, गुवाहाटी में नए हवाई अड्डे के टर्मिनल से छह लेन की सड़क, नेहरू स्टेडियम को फीफा मानकों के अनुरूप करना और चंद्रपुर में एक नया खेल परिसर शामिल है। प्रधानमंत्री असोम माला सड़कों के दूसरे संस्करण की भी शुरुआत करेंगे। इस चरण में तिरालीस नई सड़कें और 38 कंक्रीट पुल शामिल होंगे, जिसमें कुल 3,444 करोड़ रुपए का निवेश होगा। पीएम मोदी 3,250 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली गुवाहाटी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल की एकीकृत नई इमारत की आधारशिला रखेंगे। पीएम प्रस्तावित करीमगंज मेडिकल कॉलेज और अस्पताल की भी आधारशिला रखेंगे। इसका निर्माण 578 करोड़ रुपए की लागत से किया जाएगा। गुवाहाटी में दो करोड़ रुपए की यूनिटी मॉल की भी स्थापना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की जाने वाली है। प्रधानमंत्री कल शाम को लगभग साढ़े सात बजे के आसपास गुवाहाटी आए। प्रधानमंत्री के आगमन से गुवाहाटी में एक नया उत्साह, नया माहौल, नई चकाचौंध नजर आ रही है। सुरक्षा व्यवस्था बहुत ही पुख्ता कर दी गई है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन होने वाला है, जिसके तहत जगह-जगह चप्पे-चप्पे पर तहकीकात हो रही है, चेकिंग हो रही है लोगों की और ये चेकिंग बहुत ही बारीकी से असम पुलिस के द्वारा की जा रही है। इस बीच में उनके स्वागत के लिए, प्रस्तुति देने के लिए मंच पर जिन कन्याओं को, जिन लड़कियों को जाना है, उनमें भी खासा उत्साह देखा जा रहा है। यहाँ पे तरह-तरह की प्रस्तुति भी दी जाएगी और इंतजार भी होगा, हो रहा है पीएम नरेंद्र मोदी के संबोधन का। 11,600 रुपए करोड़ की वो परियोजनाओं का सौगात तो देने ही वाले हैं, साथ ही एक, एक तरह से कहा जा सकता है कि इन परियोजनाओं के बाद असम की नई तस्वीर निकलकर सामने आएगी। असम में भी डबल इंजन की सरकार है।
सिर पर हाथ है, हेमंत विश्व शर्मा के सिर पर प्रधानमंत्री मोदी का हाथ है और बीजेपी का साथ है। असम दिनों दिन प्रगति कर रहा है क्योंकि असम में बीजेपी की सरकार है। आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री मोदी का जिस तरह से स्वागत किया गया, एक लाख मिट्टी के दिए बनाकर इनका स्वागत किया गया। नरेंद्र मोदी काफी खुश नजर आ रहे थे और इस दौरान इस दौरान लोगों में भी बेहद उत्साह देखा जा रहा है। ट्रैफिक व्यवस्था भी चकाचौंध कर दी गई है, सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। खानापारा वेटनरी फील्ड में इनका संबोधन भी शुरू हो जाएगा अब से कुछ देर बाद और आप उस फील्ड की तस्वीरें देख पा रहे होंगे कि किस तरह से वहां तैयारियां हो चुकी हैं।